हेलो फ्रेंड्स राधे राधे सखी क्रोशेट में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे पांच नंबर कानाजी की चोली यह बहुत ही इजी है फ्रेंड्स तो आईए हम बनाना शुरूर करते हैं कि स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें कि सबसे पहले लूप लेंगे और इसमें 17 चेन बनाएंगे हमने 17 चेन बना ली है लास्ट वाली चेन को होल्ड करके तीन चेन और बनाएंगे हमें सेथे फॉर्ट चेन के अंदर डबल क्रोशय बनाएंगे तो यह तीन की चेन यह सब्सक्राइब क्रोशय अकांट हो जाएगा यह दूर इसी तरह से हर चेन के अंदर हम एक एक डबल क्रोशय बनाएंगे स्टार्ट में फांडेशन चेन के लिए हम चेन जो है वो थोड़ा बड़ा और खुले हाथ से लेंगे ताकि चोली में खेचाव ना आए को इस तारह से हर चेन की अंदर हम एक डबल क्रोशिय करते वे इस रो को कंप्लीट कर ली है तो हमारे पास एक तीन की चेन और हर chain में एक एक double crochet तो 17 chain पर 17 double crochet और एक तीन की chain total हमारे पास 18 double crochet होगे इस row में second row start करते हैं तीन chain ली turn कर लिया और same space में नहीं हम next में दो बार double crochet बनाएंगे next chain में फिर से दो बार next chain में फिर से दो बार double crochet इस तरह से हर chain की अंदर हम दो दो बार double crochet बनाएंगे first और last chain की अंदर हम एक एक बार बनाएंगे तो row के end में हमारे पास में total 34 double crochet हो जाएंगे इस तरह से हर chain में दो दो बार double crochet करते हैं हम row को पूरा करते हैं first में तीन की chain और हर chain में बाकी सब चेंज में दो डबल क्रोशिया करते हैं रो के last में आ गए हैं यहां जो लास्ट में तीन की chain ली थी हमने स्टार्ट में इसमें हम एक बार double crochet बनाएंगे इस तरह से फर्स्ट और लास्ट में हमारे पास एक एक है बाकी सब में दो दो डबल क्रोशिया होने से इस रो के एंड में हमारे पास 34 डबल क्रोशिया होगे थर्ट रोग शुरू करने के लिए तीन की chain बनाएंगे टर्न किया सेम चेन में नहीं सेकेंड चेन में हम दो बार double crochet बनाएंगे नेक्स्ट में एक बार नेक्स्ट में एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे नेक्स्ट चीन में फिर से एक बार बनाएंगे नेक्स्ट चेन में दो बार double crochet बनाएंगे पर्स्ट चेन के अंदर हमने यह तीन की चेन बनाई सेकंड चेन में दो बार double crochet बनाएंगे उसके बार दो बार एक एक डबल क्रोशिया बनाएंगे और नेक्स्ट में दो बार बनाएं इसी तरह से हम हर थर्ड चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे इस में दो बार बनाएंगे नेक्स्ट में एक बार डबन क्रोशिया नेक्स्ट में फिर से एक बार डुपी बब exploring में दो बार परोसंगे अ कि इस तरह से हम हर तीसरी चेन में दो डबल क्रोशिया बनाते वेस रोगों कम्प्लीट करेंगे थर्ड राउंड के हम लास्ट में आ गए हैं यहां दो डबल क्रोशिया बनाए उसके बाद इसमें एक और लास्ट दीन की चेन है उसमें भी हम एक बार डबल क्रोशिया बनाएंगे कि थर्ड राउंड में हमारे पास फॉर्टी फाइफ डबल क्रोशिया हो गए नेक्स राउंड में हम आर्म होल निकालेंगे लोगा है आप होल के लिए तीन की चेन ली टर्न किया नेक्स्ट में एक डबल क्रोश्या नेक्स्ट में इक डबल क्रोश्या नेक्स्ट चेन में भी एक बार कि प्रेंट पॉर्शन के लिए हम छे डबल क्रोश्या लेंगे इसकी बाद 10 स्किप करेंगे 123456789 10 कि 11 चेन के अंदर हम क्रोश्या हुग डालेंगे और डबल क्रोश्या बनाएंगे इसी तरह से हर चेन में एक डबल क्रोश्या बनाते हो हम 13 क्रोश्या बनाएंगे क्रोश्या बनाएंगे क्रोश्या के लिए हमने थर्टीन डबल क्रोश्या बनाएंगे क्रोश्या बनाएंगे क्रोश्या बनाएंगे क्रोश्या बनाएंगे क्रोश्या बनाएंगे अब हमारे पास यहां छे धर हो गए छे इस तरफ हो गए और बीच के तेरा डबल क्रोश्या हो गए टोटल हमारे पास ट्वेंटीफाइव डबल क्रोश्या है लास्ट रॉन में बिना कुछ इंक्रीज किये वे हम 25 डबल क्रोश्या बना देंगे तीन की चेन ली टर्न किया और हर चेन पे एक एक डबल क्रोश्या करती हुए इस रोगों कम्प्लीट कर लेंगे कि रोगी लास्ट में आ गए हैं तीन की चेन में डबल क्रोश्या बनाया इस तरह से हमारे पास 25 डबल क्रोश्या हो गए और राउं को जॉइन करने के लिए वान टू और थ्री थर्ड चेन की अंदर हम स्लिप स्टिच से राउं को जॉइन कर गेंगे इस तरह से हमारी यह पास नमबर तानाजी की चोली बनकर तयार हो गई आशा है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आये तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और लाइक कीजिए और बेल बटन को प्रेस जरूर राधी राधी